Hello friends, welcome to my new video. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे यूरिन इन्फेक्शन के बारे में कि यूरिन इन्फेक्शन के क्या साइन और सिम्टम्स होते हैं, क्या उसका ट्रीटमेंट होता है, क्या लैब टेस्ट होता है और कौन सी लैब टेस्ट से जो है यूरिन इन्फेक्शन का पता लगाया जाता है और यूरिन इन्फेक्शन क्यों होता है हमें, तो ये सब सारे चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो जो यूरिन इन्फेक्शन होता है इसको मेडिकल भाषा में हम लोग urinary tract infection बोलते हैं, जिसको शॉर्ट में uti भी बोला जाता है। तो ये बेसिकली एक प्रकार का bacterial infection होता है जो हमारा यूरिनरी सिस्टम में हो जाता है, यानी कि जो हमारा जो यूरिनरी ट्रैक होता है, जैसे यूरेटस हो गया, ब्लाडर हो गया, यूरेथ्रा हो गया, तो इन सब में जो है अगर कहीं भी bacterial infection हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं कि urinary tract infection हो गया, क्योंकि यूरिनरी का ये ट्रैक होता है, इसको इसलिए बोला जाता है urinary tract infection. जो पेशाब की नली होता है उसमें अगर इन्फेक्शन हो जाए तो, तो ये जो एक प्रकार का बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है और ये जो है किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, चाहे महिला हो, चाहे पुरुष हो, चाहे जेंट्स हो, चाहे बच्चा हो, किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, किसी को भी हो सकता है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो इन्फेक्शन होता है वो महिलाओं में इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा होता है और बार बार होता है। और जो सबसे ज़्यादा जो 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 बैक्टीरिया जो है ये इन्फेक्शन कॉज करता है वो होता है ई कोलाई। वैसे और भी कई सारे बैक्टीरिया होते हैं, लेकिन जो ई कोलाई जो बैक्टीरिया होता है सबसे ज़्यादा जो है uti कॉज करता है। यूरिन इन्फेक्शन के जो मेन सिम्टम्स होता है वो पेशाब करते समय जलन होगा और दर्द महसूस होगा, तो ये इसका जो मेन सिम्टम्स होता है यूरिन इन्फेक्शन के। यदि आपको पेशाब करते समय जो है आपको दर्द हो रहा है प्राइवेट एरिया में, प्राइवेट पार्ट में, या जलन हो रही है, तो इसका मतलब आपको यूरिन इन्फेक्शन होने के चांसेस है। और जैसे पेशाब में जो है बदबूदार स्मेल आएगी और उसके बाद जो पेशाब का जो कलर होता है वो चेंज हो जाता है, यानी कि एक क्लाउडी कलर का यूरिन होगा। वैसे तो ट्रांसपेरेंट होता है, लेकिन जो अगर इन्फेक्शन हो जाता है bacterial infection, तो एक टर्बिडिटी टाइप का यूरिन आता है फिर। और पेट के जो निचले हिस्से होता है उसमें दर्द होगा। उसके बाद अगर इन्फेक्शन जो है अगर अगर ट्रीटमेंट उसका नहीं लिया गया सही समय पे, तो ये जो इन्फेक्शन होता है फिर किडनी में और और भी बॉडी पार्ट्स में फैल जाता है। तो फिर जो है पेशाब के साथ ब्लड आएगा और जैसे सेक्सुअल इंटरकोर्स के समय भी दर्द होगा, सेक्स करते समय, और इन्फेक्शन अगर ज़्यादा फैल जाता है तो फीवर होगा, पेट में दर्द होगा, जी चलाना, उल्टी होना, सिम्टम्स होते हैं। हाँ, लेकिन जो मेन सिम्टम्स जो होता है यूरिन इन्फेक्शन का, वो पेशाब करते समय दर्द होगा और जलन होगा, तो ये इसका मेन सिम्टम्स होता है। यूरिन इन्फेक्शन का पता लगाने के लिए जो है दो प्रकार के लैब टेस्ट होते हैं, urineculturetest और यूरिन रूटीन टेस्ट। तो रूटीन टेस्ट से जो है हमें इतना पता नहीं चलता है bacterial infection का, लेकिन जो कल्चर टेस्ट होता है वो हमें एग्जैक्ट बताता है कि कौन सा बैक्टीरिया का इन्फेक्शन है और कौन सा एंटीबायोटिक जो है उस इन्फेक्शन में काम करेगा। यानी कि जो हमें इन्फेक्शन हो रखा है ये bacterial infection, उसमें कौन सा एंटीबायोटिक जो है वो उस बैक्टीरिया को ख़त्म करेगा, किल करेगा, तो वो उससे urineculturetest से पता चलता है। तो यूरिन रूटीन टेस्ट जो है वो आपको सौ रुपये तक में हो जाता है, लेकिन जो कल्चर टेस्ट होता है वो आठ सौ से नौ सौ रुपये में होता है। और कल्चर टेस्ट का जो रिपोर्ट है वो आपको अड़तालीस घंटे बाद आता है, यानी कि दो दिन बाद इसका रिपोर्ट आता है। और रूटीन टेस्ट का जो रिपोर्ट होता है वो आपको सेम डे मिल जाएगा। तो रूटीन टेस्ट से जो हमें उतना क्लियरली पता नहीं चलता। यदि आपको रूटीन यूरिन रूटीन टेस्ट में पस सेल्स ज़्यादा होता है तो फिर इसको जो है या ल्यूकोसाइट ज़्यादा होता है तो उसको माना जाता है, या नाइट्रेट ज़्यादा पॉजिटिव होता है तो उसको urinary tract infection positive माना जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को मान लीजिए urinary tract infection होता है तो फिर डॉक्टर जो है उसका कल्चर टेस्ट का रिपोर्ट देखते हैं, उसमें देखते हैं कि कौन सा जो है एंटीबायोटिक रेसिस्टेंस है और कौन सा सेंसिटिव है। फिर उसके हिसाब से जो डॉक्टर जो है वो एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करते हैं और मोस्टली जो है सात से दस दिन का डोज जो है डॉक्टर देते हैं, एंटीबायोटिक का डोज देते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जो है पानी पीने की सलाह देते हैं डॉक्टर। और क्रैनबेरी का जूस जो होता है वो इन्फेक्शन ख़त्म करने में सबसे ज़्यादा हेल्प करता है। और यदि यूरिन इन्फेक्शन हो जाता है किसी को तो सबसे ज़्यादा जो है पानी जो है पीना चाहिए और क्रैनबेरी का जूस पीना चाहिए और हाइजीन को मेंटेन रखना चाहिए। हाइजीन मेंटेन मीन्स कि जो अपने प्राइवेट एरिया होता है या अंडरवियर होगा उस सबको हमेशा क्लीन करके यूज करना चाहिए और प्राइवेट एरिया को हमेशा क्लीन करना चाहिए। और जो महिलाओं में जो मेन रीज़न होता है यूरिन इन्फेक्शन का वो होता है उसका हाइजीन, प्रॉपर हाइजीन नहीं होने की वजह से महिलाओं में ज़्यादातर होता है। और इसका जो है आपका जो एक और रिप्रोडक्टिव जो हार्मोन्स होता है उसके वजह से भी जो है हो जाता है। उसके बाद जो है अगर सेक्स के दौरान जो है सेक्स के बाद जो है अगर महिला जो है यूरिन पास नहीं करते हैं तो उसमें भी इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। या फिर अगर कंडोम जो है आ, आ, जो है साफ़ नहीं है, क्लीन नहीं है, इन्फेक्शन है उसमें, तो कंडोम यूज करने के बाद भी जो इन्फेक्शन हो सकता है। या किसी पुरुष का जो है पेनिस में अगर इन्फेक्शन है, अगर वो सेक्स करता है महिला के साथ तो उसमें जो है इन्फेक्शन होने के चांसेस होते हैं। और उसके बाद जो है फीमेल प्रोडक्ट जैसे कोई भी चीज़ नहीं लगाना चाहिए, बर्थ कंट्रोल पिल।